हेलो फ्राइब लेकुम बैक टू माई चैनल माईनम जांकुर मेंदरत्ता दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो के अंदर मतलब ओल्ड इस गोल्ड याने की करन अर्जुन जो री रिलीज हो रही है कल के दिन पे और अजदेवन के 20 साल पुरानी फिल्म नाम जो की बनकर रेड नहीं सुना बहुत सई कोमल नहांटा को इंटर्वी दिया उन्होंने भाई कोमल नहांटा ने पूछा नाम फिल्म जो की पुरानी 20 साल पुरानी फिल्म है इसी को क्यों आपने अपना फिल्म इंडस्ट्री के आने के लिए चुना उन्होंने बोला देखो मैं चाहता था कि इसी तरीके से फिल्म इंडस्ट्री में हूं वैसे तो वह बिजनस्वैन है और वह क्या करते हैं कंशक्शन का उनका बिजनस है तो बोलते हैं मेरे समित्र है जो की बहुत अच्छे है वह इस इंडस्ट्री के अंदर है जो फाइनांस करते है प्रोडूसर्स को उन्हों ने बोला तुझे आना है तो मैं तुझे एक फिल्म देता हूँ, अगर तुझे वो अच्छे लगी तो उसको तु रिलीस करवा दियो, उसके बाद तुझे जो करना है करी हो, कहता है जब मैंने फिल्म देखी ना, तो मैंने का भाई इसी फिल्म से मुझे इंडस्ट्री में कदम रखना है क्याता है, मैंने अब रिषेदारों को दिखाई, परिवार को दिखाई, तीन चार बार फिल्म देखी और सब को फिल्म पसंद आई, तो यही मैंने फैसला लिया, कि नाम फिल्म को हमें रिलीस कर्वाना चाहिए, जो कि इतने समय से अठ्की हुई है, जब वो मुझे बताना मैं आपकी हेल्प करूँगा और मुझे कोई भी फिल्म नहीं पैसा नहीं चाहिए यह बहुत अच्छी बात है जिदेवन की साथ सब्सक्राइब ने अनीज बाजमी को भी बोला जिदेवन ने के भाई आप भी इनको नोसी दे दो और कोई पैसा चार्ज मत करन सिनेमा ने इसको खुद प्रोडूस कर रहा है और इसको प्रमोट भी कर रहे है कल रिलीज हो रही है बहुत ठीक ठाक शोज मिले है और बहुत कम प्राइजिंग है सो रपै के आस्फास हमारे यहां पर इसकी टिकेट प्राइजिंग है तो मैं कहूंगा अगर पुराने जमा रोशन का इंट्रिव सुना उन्होंने बताया ये बात मुझे पहले भी पता थी बट जिनको नहीं पता मैं बता दूँ जो सलमान खान वाला करेक्टर न करन अरजुन में वो पहले अजदेवन को अफर हुआ था और शारुक खान तो थे थे बट क्या था शारुक खान रोमें करते हैं वाइस वर्सा करते हैं मतलब मैं रोमेंटिक करता हूँ तुम एक्शन कर लो क्योंकि दोनों को अपनी इमेज तोड़नी थी तो भाई उन्होंने सीधा एप्रोच किया किसको भाई सब डिरेक्टर ऑफ दे मूवी यानिकी रित्तिक रोशन के फादर सहाब उनको ब दोल मिल गया किसको आमिर खान को बट क्या था उधर सल्मान खान आ गए और फिर आमिर खान कर डेट नहीं थी छे महीने का वक्ट लगा उसके बड़ आमिर खान चले गए फाइनली करन ज Öर्वर करन अरजुन बनी इसके साथ शारु खान के साथ और सल्मान खन कैसा और अपने वक्त की ना कर्ट क्लासिक और सूपर दूपर हिट फिल्म है मुझे याद है ये फृरिदाबाद के सेक्टर सोला सागर सिनिमा में लगी थी हम आप क्या कौन भी वहीं लगी थी और ये भी वहीं लगी थी तो आज भी मुझे वो बाते याद है ताजा है मैं तो जा रहा हूँ कल देखने के लिए क्योंकि ऐसा नोस्टेलिजी है दुबारा मिलने वाला है कल दोनों ही फिल्मों से जो बहुत वक्त से मतलम नहीं मिला था भाई मेरे करन अरजुन आएंगे मेरे करन अरजुन आएंगे भाग अरजुन भाग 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 भाई वो सीन और भाई वो जो सीन अमरीश पुरी साफ़ वाले जो इस वक्त नहीं है उनसे बड़ा विलन कोई नहीं आया आज तक इंडेन से नहीं और उनको दुबरा देखने का मोगा मिलेगा तो कौन छोड़ना चाहेगा इसके भी ट्रिकेट प्राइजिंग बहुत कम है सो रुपए एक सो पांच रुपए एक सो दस रुपए एक सो पार रुपए तो मैं तो ये कहूंगा कुछ नहीं है तो जाकर देख लेना मज़ा आने वाला है मैं तो जा रहा हूं सोबर रिव्यू आएगा देखते हैं कौन सी फिल्म का शो मुझे पहले मिलता है देखनी दोनों ही है और उसके बाद अभी शेक बच्चंगी भी आ रही है वान टू टॉक वो फिल्म है सुझीत सरकार की वो भी बढ़िया डिरेक्टर है देखेंगे कल भाईसा पूरा दिन बिजी रहने वाला है आपकी क्यारा है जरूर बताना थैंक्स पूर वोचिंग